नमस्कार, Local Well YouTube चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Local Well में आप किसी भी कस्टमर की सेल हिस्टरी को आखिर कैसे जान सकते हैं तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं सभी मेडिकल दुकान के कुछ रेगुलर कस्टमर होते हैं तो अगर आपको पता करना है कि वो कस्टमर लास्ट टाइम जो प्रड़क्ट लेकर गया था उसकी सेलिंग रेट क्या थी क्या उसमें कोई डिसकाउंट था या फिर साथ में कोई स्कीम भी थी तो इन सब चीजों का पता अखिरा आप कैसे लगा सकते हैं तो उसके लिए आप लोकल वैल एप उपन कर ले और सेल्स सेक्शन में आ जाएं सेल्स सेक्शन में आने के बाद आप एड्ट सेल करें यहाँ पर उस कस्टमर का नाम टाइप कर गए सर्च कर लें तो जैसे ही आप कस्टमर नेम टाइप करते हैं देखिए आपको यहां पे एक option आएक यहां का विप सेल हिस्ट्री तो जैसे यह आप इस पास क्ली टा आपकी पाससेल का सेट्शन हो जाता ह्यां यहाँ पे आपको जित्ती भी उस customer से total sale हुई है वो amount पे आपको नजर आएगा जो उनकी average order value रहती है वो भी आप यहाँ देख सकते हैं इसके साथ-साथ वो customer आपसे कौन-कौन सी date पे कौन-कौन सी products लेके गया है वो भी आप यहाँ देख सकते हैं तो example के लिए मानिए अगर हमको यह देखना हो कि last time वह हमसे कौन सा product लेकर गया था तो देखिए यहाँ पे आपको इस product का नाम भी दिखेगा और मानिए अब भी वो customer अगर same to same product आपके पास लेने आया है तो उस customer की जो sales invoices रही है आप उनका exact replica बना सकते हैं तो देखिए आपके पास यहाँ पर आप्शन है replicate this invoice तो जैसे आप इस पर click करेंगे तो देखिए automatically यहाँ पर जो भी last time वह product लेके गयते वह एड हो चुके हैं तो जो उस customer का last order था देखिए उसका exact replica बन चुका है और इससे आपका time भी बसता है तो इस तरीके से आप customer की sales history को जान सकते है लोकल वेल से जुड़ी इसी तरह की informative वीडियो के लिए आज ही हमारे YouTube चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें comment section में अपना feedback drop करें और दिये गए WhatsApp नं देखिए है thank you